दुनिया में आज देखिए, अमेरिका में क्यों बंदूकें ले रही हैं लोगों की जान। अमेरिका में एक बार फिर गरमाया गन लॉबी का मुद्दा। गन लॉबी को लेकर राजनीतिक आरोप प्रत्यारोप के बीच कई सवालों के जवाब बाकी। टेक्सास में हुई गोलीबारी में 21 की हुई मौत, पुलिस पर देरी से हरकत में आने पर उठ रहे हैं सवाल। स्वागत है आपका बीबीसी दुनिया में, मैं हूं Vidit मेहरा। गम और गुस्से के बीच पीड़ित परिवार पूछ रहे हैं सवाल, कब थमेगी ये निर्मम हत्याएं? इस पर कवर स्टोरी में करेंगे बात, लेकिन पहले हेडलाइंस। काशी विश्वनाथ मंदिर ज्ञानवापी मस्जिद विवाद में अब अगली सुनवाई 30 मई को। बनारस की जिला अदालत ने अंजुमन इस्लामिया कमेटी की याचिका पर की सुनवाई। मुस्लिम पक्ष ने किया था हिंदू पक्ष की याचिका का विरोध। अमेरिकी विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन का बयान, रूस का खतरा बरकरार, फिर भी चीन बना दुनिया के लिए सबसे बड़ी चुनौती। कहा कि अमेरिका नहीं चाहता कोई विवाद, अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था बदलने की चीन की कोशिश का करेंगे विरोध। यूक्रेन के डॉनबास इलाके में रूसी हमले हुए तेज। यूक्रेन की उप रक्षा मंत्री ने कहा, नए इलाकों पर कब्जा करने के लिए रूस ने लगाया पूरा जोर। जर्मनी के चांसलर ओलाफ शॉल्स ने कहा, रूस नहीं जीत पाएगा यूक्रेन की जंग। इनमें से कुछ अहम खबरों की चर्चा आज बीबीसी दुनिया में। अमेरिका में मंगलवार रात टेक्सास में हुई गोलीबारी के बाद फिर कई सवाल उठ खड़े हुए हैं, जिनका जवाब कई अमेरिकी सालों से ढूंढ रहे हैं। कब खत्म होगा हिंसा का दौर? कब मासूमों की जान लेना बंद करेंगी ये बंदूकें? और क्यों सालों से लोगों की जान ले रही इन बंदूकों पर लगाम नहीं लग पा रही? क्या इस बार जवाब मिलेगा? क्या इस बार कोई हल निकलेगा? आज कवर स्टोरी में इसी की बात। अमेरिका के टेक्सास में हुई गोलीबारी में 21 लोगों की जान जाने के बाद वहां के लोगों में गम और गुस्सा है। मरने वालों में 19 बच्चे थे। तो दुनिया भर के लोगों के जहन में कई सवाल भी हैं कि आखिरकार अमेरिका में बंदूकों पर लगाम क्यों नहीं लग पा रही। इसे लेकर राजनीतिक हमले भी तेज हो गए हैं। डेमोक्रेटिक पार्टी ने रिपब्लिकन पार्टी पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो गन क्राइम रोकने के लिए कुछ नहीं कर रहे हैं और कई देशों की प्रतिक्रिया भी आई है। चीन ने कहा है कि अमेरिका अपने ही लोगों के मानवाधिकारों की परवाह नहीं करता। गोलीबारी से निपटने के पुलिस के तरीके पर भी सवाल उठ रहे हैं। वहीं अमेरिका में गोलीबारी में सामूहिक हत्याओं की खबरें अक्सर आती रहती हैं। अकेले इस साल अमेरिका के स्कूलों में गोलीबारी की 27 घटनाएं हो चुकी हैं। इससे 10 दिन पहले न्यूयॉर्क में सामूहिक गोलीबारी की एक घटना हुई थी जिसमें 10 लोग मारे गए थे। स्विट्जरलैंड की एक नामी रिसर्च संस्था ने स्मॉल आर्म सर्वे नाम के एक अध्ययन में अनुमान लगाया था कि 2018 में दुनिया भर में उनतालीस करोड़ बंदूकें थीं। अमेरिका में प्रति 100 नागरिकों के पास करीब 120 हथियार हैं। दुनिया के किसी भी देश के मुकाबले अमेरिका के लोगों के पास सबसे ज्यादा हथियार हैं। टेक्सास के एक स्कूल में गोलीबारी की घटना के बाद सैकड़ों लोग मृतकों को श्रद्धांजलि देने के लिए जुटे। गोलीबारी से जुड़ी कई नई जानकारियां सामने आ रही हैं। खबर यह भी है कि हमलावर 18 साल के सल्वाडोर रेमोस ने हमले से पहले सोशल मीडिया पर इससे जुड़ी चेतावनी पोस्ट की थी। राष्ट्रपति जो बाइडन मृतकों के परिवारों से मिलने के लिए टेक्सास जा सकते हैं। उन्होंने घटना के बाद बंदूक से जुड़े कानूनों को कड़ा करने का मुद्दा उठाया है। पर क्या यह आसान है? क्या पूरा अमेरिका इस पर एकजुट होगा? देखिए बीबीसी संवाददाता सारा स्मिथ की ये रिपोर्ट।
माँ बाप, परिवारों और पड़ोसियों का दर्द साफ झलक रहा है। किसी के लिए भी ये सबसे बुरी खबर होगी। छोटे छोटे बच्चों को उनके ही क्लासरूम में मार दिया गया। पुलिस जैसे ही घटनास्थल पर पहुंची, माँ बाप बाहर ये जानने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि उनका बच्चा बच गया या गोली लगने से उसकी भी मौत हो गई। ये उनमें से कुछ पीड़ितों की तस्वीरें हैं। जेवियर लोपेज 10 साल के थे। एले गार्सिया की भी यही उम्र थी। एमेरी जो भी 10 साल की थी। ईवा मेरेलिस मरने वाले दो शिक्षकों में से एक हैं। हमलावर जो अंदर ही था, तभी पुलिस दूसरे क्लासरूम से बच्चों को निकाल रही थी। लुकवे लुपेज के 8 साल के बेटे को कोई चोट तो नहीं आई, पर वो समझ नहीं पा रहे कि उनके स्कूल में हुआ क्या था। क्या आपका बेटा नहीं जानता कि स्कूल में गोलियां चली थीं?
नहीं, उसके लिए ये स्कूल का आम दिन था। वो बहुत छोटा है।
आप उसे कैसे बताएंगे कि स्कूल में हुआ क्या था?
वक्त आने पर।
क्या मरने वालों में उसके दोस्त भी हैं? पर आपको उसे तो बताना ही होगा, या आप दोनों के लिए दिल तोड़ने वाली बात होगी। 18 साल का हमलावर साल्वाडोर रेमोज वहीं का रहने वाला था। उसने अपनी कार से स्कूल के बाहर टक्कर मारी और एक सेमी ऑटोमेटिक राइफल लेकर बाहर निकला।
Unfortunately, the
बदकिस्मती से संदिग्ध एक क्लासरूम के अंदर घुसने में कामयाब रहा और उसने खुद को बैरिकेड कर लिया, जहां से उसने न सिर्फ अधिकारियों पर बल्कि क्लासरूम के अंदर भी गोलियां बरसानी शुरू कर दी।
सभी 21 मृतकों की पहचान हो चुकी है। यहाँ युवाल्डे में जो कुछ भी हुआ, उसने एक बार फिर देश भर में गन कंट्रोल को लेकर बहस छेड़ दी है।
What we see here in Uvalde has reignited a nationwide debate about gun control and why powerful military-style assault weapons are so readily available in places like
ये सवाल पूछा जा रहा है कि मिलिट्री स्टाइल के ताकतवर असॉल्ट वेपन टेक्सास जैसी जगहों पर इतनी आसानी से कैसे मिल जाते हैं।
Response has just served to illustrate how deeply divided America is over guns.
टेक्सास में लोगों के पास बंदूक होना आम बात है, लेकिन सवाल पूछे जा रहे हैं कि एक 18 साल के शख्स को मिलिट्री स्टाइल राइफल कहां से मिली?
The idea that an 18-year-old can walk into a store and buy weapons of war designed and marketed to kill is, I think, just wrong.
It just violates common sense.
इस चौंकाने वाले अपराध के पीछे की वजह जानने की पुलिस कोशिश कर रही है, लेकिन यहाँ के लोग शायद कभी नहीं समझ पाएंगे कि ऐसा क्यों हुआ। Sarah Smith, BBC News, Uvalde, Texas.
इस घटना से अमेरिका समेत पूरी दुनिया सकते में है। गन कंट्रोल को लेकर बहस हो रही है, पर हथियार रखना चाहिए या नहीं, इसे लेकर लोगों की राय अलग-अलग है। इससे पहले कनेक्टिकट में न्यू टाउन में एक दशक पहले सैंडी हुक एलिमेंट्री स्कूल में गोलीबारी की बड़ी घटना हुई थी और 20 बच्चों और 6 वयस्कों की मौत हो गई थी। वहां से बीबीसी संवाददाता जॉन सडवत ने यह रिपोर्ट।
एक शहर में आधा झुका हुआ झंडा उस शहर की ओर से उन तमाम शहरों के लिए हमदर्दी का एक एहसास है जिसने उसकी तरह गोलीबारी की त्रासदी को झेला है, लेकिन मायूसी यहां भी है। लगभग एक दशक पहले छह साल के डिलन हॉकले की 25 अन्य लोगों के साथ उनके स्कूल में हत्या कर दी गई थी। उनकी मां निकोल को गन कंट्रोल की उम्मीदें कम हैं, इसीलिए उन्होंने सैंडी हुक प्रॉमिस फाउंडेशन की स्थापना की, जो स्कूलों को पहले ही संभावित हमलावरों की पहचान करने में मदद करती है।
Your thoughts and prayers are meaningless unless there's something substantive behind it that backs it up.
आपकी प्रार्थनाएं, सहानुभूति सब बेमतलब हो जाती हैं अगर आप उनके लिए कोई ठोस कदम नहीं उठा रहे।
And a lot of these politicians, they can do all the thoughts and prayers in the world, but then they don't take any action whatsoever.
दुनिया भर के तमाम नेता बस दुख व्यक्त करते हैं, लेकिन वो कोई कदम नहीं उठाते, इसलिए उनके शब्द बेमतलब हैं।
So their words are meaningless. Um, if you can't act on it, it doesn't matter.
स्कूलों में गोलीबारी की घटनाओं का दोबारा होना देश में मायूसी का दौर खत्म ही नहीं होने देता।
The problem which came to the awful conclusion you faced here is a demon we have to do more to fight.
Our nation is shocked and saddened by the news of the shootings at Virginia Tech today.
Since I've been president, this is the fourth time we have come together to comfort a grieving community torn apart by mass shootings.
As a nation, we have to ask, when in God's name are we gonna stand up to the gun lobby?
लेकिन इस नाराजगी से बंदूकों की बिक्री पर कोई असर नहीं हुआ। बयालीस प्रतिशत अमरीकियों के पास बंदूक है या फिर वो किसी ऐसे शख्स के साथ रह रहे हैं, वो और बंदूकें खरीद रहे हैं। पिछले साल लगभग दो करोड़ बंदूकें बिकी।
On average, there
अमेरिका में एक दिन में गोली लगने से औसतन सौ से ज्यादा लोगों की मौत होती है। हालांकि बड़े पैमाने पर हुई गोलीबारी की घटनाओं में मरने वालों की संख्या इसका एक छोटा सा हिस्सा ही है, पर सैंडी हुक से लेकर कोलम्बाइन फिर वर्जीनिया टेक जैसी घटनाओं ने इस देश को झकझोर कर रख दिया है, लेकिन अब भी बदलाव होता दिख नहीं रहा। राष्ट्रपति बाइडन जहां नियमों को कड़ा करने की बात कर रहे हैं, वहीं दूसरे बंदूक रखने के कानूनी अधिकार का बचाव कर रहे हैं।
आपने मीडिया में डेमोक्रेट्स और कई लोगों को देखा जो आसान समाधान बता रहे हैं कि कानून का पालन करने वाले नागरिकों के संवैधानिक अधिकारों को सीमित कर दिया जाए। इससे कुछ नहीं होगा, इससे अपराध नहीं रुकेगा।
फायर स्टेशन की छत पर यहाँ मरने वाले हर स्कूली बच्चे या स्टाफ के सदस्य के लिए एक स्टार लगाया गया है। उस वक्त राष्ट्रपति ओबामा ने कहा था कि अब हम इसे और बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन 10 साल बाद भी इसका समाधान उतना ही दूर लगता है।
तो हर घटना के बाद उठ रहे हैं सवाल। और बीबीसी दुनिया में वक्त है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद दिखाएंगे रूसी सैनिकों के शव के साथ क्या कर रहे हैं यूक्रेन के लोग। दिखाएंगे ये खबर एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Vidit मेहरा। बात यूक्रेन रूस जंग की, जहां यूक्रेनी सेना का कहना है कि रूस ने पूर्वी यूक्रेन के डॉनबास इलाके में 40 से ज्यादा गांवों पर हमले किए हैं। इनमें दोनेत्स्क और लुहांस्क शामिल हैं, जो साल 2014 से ही आंशिक रूप से रूस समर्थित अलगाववादियों के कब्जे में हैं। अब रूस की नज़र लिसिचांस्क और सेवेरोदोनेत्स्क पर है, जहां काफ़ी बमबारी हो रही है। यूक्रेन की राजधानी कीव पर कब्जे की नाकाम कोशिश के बाद रूसी सैनिकों को लौटे हफ्ते बीत चुके हैं, लेकिन अब भी वहां रूसी सैनिकों के शव मिल रहे हैं। कुछ को यूक्रेन के लोगों ने खुद दफनाया और कुछ शवों को कब्रों से निकालकर ट्रेन के रेफ्रिजरेटेड डब्बों में ले जाया जा रहा है। बीबीसी की टीम को एक मुख्य सड़क के किनारे मानव अवशेष भी दिखे। यूक्रेन का कहना है कि रूस को शव वापस लेने में कोई दिलचस्पी नहीं है। देखिए बीबीसी संवाददाता सारा रेंसफोर्ड की ये रिपोर्ट, जिसकी कुछ तस्वीरें आपको विचलित कर सकती हैं।
कीव के आसपास के जंगलों में ये अब भी कब्रें ढूंढ रहे हैं। यहाँ लड़ाई खत्म हुए लंबा वक्त हो गया। कुत्तों को जमीन खोदते देख गांव वालों ने यहाँ फॉरेंसिक टीम को बुलाया, लेकिन ये शव किसी यूक्रेन के शख्स के नहीं है। ये एक रूसी सैनिक की टोपी है। शिनाख्त के लिए शव को बहुत सावधानी से निकाला जा रहा है। यूक्रेन की राजधानी पर कब्जा करने की कोशिश में बड़ी तादाद में रूसी सैनिकों की मौत हुई। रूस कहता है, हम अपनों को यूं ही नहीं छोड़ते। इन सबूतों के साथ यूक्रेन कहता है कि वो ऐसा करते हैं।
Ті тіла, які знаходимо ми,
हमें जो शव मिले हैं वो दिखाता है कि रूस अपने लोगों को कूड़ा समझता है और सैनिकों को युद्ध में इस्तेमाल होने वाला सामान। उन्हें अपने सैनिकों की जरूरत नहीं है। खुद पीछे हट जाते हैं और शवों को छोड़ देते हैं।
हमें नहीं पता कि इस सैनिक को यहाँ क्यों छोड़ दिया गया, लेकिन हम ये जरूर जानते हैं कि उन्हें एक रेफ्रिजरेटेड ट्रेन में ले जाया गया, जहां सभी शवों को रखा जा रहा है। मकसद है मृतकों की पहचान करना, इन नंबरों की जगह नाम लिखना, फिर उनके परिवारों तक उन्हें पहुंचाना। हालांकि यूक्रेन का कहना है कि रूस को इसमें कोई दिलचस्पी नहीं है। यहाँ के इंचार्ज कह रहे हैं इस सैनिक के शव के पास घर जाने का मौका है। शव के बैच और बैंक कार्ड से पता चला कि ये साइबेरिया का एक युवा सैनिक था।
लापता रूसी सैनिकों के लिए बनाई गई यूक्रेनी हॉटलाइन पर धमकी भरे फोन आ रहे हैं। महफूज रहने के लिए कर्मचारी अब घर से काम कर रहे हैं। ओलियाना ने शुरुआती वक्त में एक घंटे में दर्जनों फोन उठाए, जो ज्यादातर उन परेशान महिलाओं के थे जो अपने सैनिक पतियों और बेटों के बारे में जानना चाहती थीं।
Что здесь происходит, какое количество убитых.
हमने उन्हें बताया कि यहाँ असल में क्या हो रहा है, युद्ध में मरने वालों और घायलों की संख्या कितनी है। अक्सर रूसी लोग सुनकर सदमे में चले जाते थे और रोने लगते थे।
रूसी टैंक जब कीव की ओर बढ़े तो उन्हें यहाँ भारी प्रतिरोध का सामना करना पड़ा। इस गांव के एक रेस्तरां में एक्वेरियम के अलावा सब कुछ मलबे में तब्दील हो चुका है। मलबे में हमें पर्चे मिले जिन पर रूसी सैनिकों के लिए आत्मसमर्पण करने की बात लिखी हुई थी। कोई नहीं जानता कि यहाँ दोनों ओर कितना नुकसान हुआ है और यूक्रेनी परिवारों ने अपने सैनिकों के शवों को हासिल करने के अपने संघर्ष के बारे में हमें बताया। लेकिन सिटनिकी गांव में हमें लोगों ने बताया कि यहाँ कम से कम एक दर्जन रूसी सैनिक अब भी दफन हैं और कम ही लोगों को उनसे सहानुभूति है।
Вам как такой подход?
सैनिकों को इस तरह छोड़कर चले जाना अमानवीय है। उन्हें दफनाया तक नहीं गया। मेरी पत्नी को पहले उनके लिए दुख हुआ, लेकिन जब हमें पता चला कि उन्होंने यहाँ क्या-क्या किया है, उसके बाद से उन पर किसी को दया नहीं आती।
हर तरफ इस जंग का इतना मलबा बिखरा पड़ा है कि अब तक मरने वालों के शव मिल रहे हैं। हमें सड़क किनारे यहाँ अभी मानव अवशेष नजर आए। किसी इंसान की रीढ़ की हड्डी का हिस्सा पड़ा हुआ है और किसी के बुरी तरह जल चुके पैरों का हिस्सा भी। जब हवा चलती है तो यहाँ तेज गंध आने लगती है। ये किसी रूसी सैनिक के अवशेष हो सकते हैं क्योंकि यहाँ सड़क के उस पार रूसी टैंकों का मलबा पड़ा हुआ है। पूरे यूक्रेन में इस तरह के ट्रेन के डिब्बे देखे जा सकते हैं। शव उठा रहे लोगों के लिए ये दुश्मन सैनिक हैं, लेकिन रूस में कोई कहीं ना कहीं इनकी राह जरूर देख रहा होगा। Sarah Rainsford, BBC News, Kyiv.
और ब्रेक के बाद दिखाएंगे आखिर क्यों कुछ लोग थोड़ा खाकर भी हो जाते हैं मोटापे के शिकार। तो मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप देख रहे हैं बीबीसी दुनिया, मैं हूं Vidit मेहरा। भारत में हुए एक सरकारी सर्वेक्षण के मुताबिक देश में लोग मोटे होते जा रहे हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक अगर इसका हल नहीं निकला तो आपात स्थितियों का सामना भी करना पड़ सकता है। पर क्या आप भी ये मानते हैं कि मोटापा ज़्यादा खाने या ख़राब लाइफस्टाइल का नतीजा है? अगर हाँ, तो आपको ये जानकर हैरानी होगी कि कुछ लोगों के बढ़ते वजन के पीछे की वजह ज़्यादा खाना नहीं बल्कि उनके जीन्स होते हैं। समझिए रिचर्ड वेस्ट कॉट की इस रिपोर्ट से।
कुछ लोगों की तासीर ही ऐसी होती है कि उनका वजन जल्दी बढ़ जाता है। उनकी जीन की बनावट ही ऐसी होती है कि उनका दिमाग हमेशा उन्हें यही बताता रहता है कि वो बहुत ज्यादा भूखे हैं, फिर चाहे वो कितना भी खा लें।
पेट भर खाने के बाद भी महज पाँच दस मिनट में मुझे ऐसा लगने लगता है कि मेरे पास खाने के लिए कुछ भी नहीं है।
यही वजह है कि केविन अपना डीएनए स्वॉब करवा रहे हैं। इस ल्यूटन क्लिनिक में टेस्ट करवाने वालों में वो 100 मरीजों में से एक हैं। उनके टेस्ट से ये पता करने की कोशिश की जा रही है कि उनका कोई जीन खराब तो नहीं है।
हम इस बात का पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पास आने वाले लोगों में से कितने लोग ऐसे हैं जिनका मोटापा जेनेटिक है। ये मरीज को ये समझने में मदद करता है कि ये उनकी गलती नहीं है।
कैम्ब्रिज की ये लैब अनुवांशिक मोटापे पर रिसर्च करने में दुनिया की अग्रणी लैब्स में से एक है। इस लैब में करीब 100 देशों से आए डीएनए सैंपल्स की जांच की जा रही है। पिछले 25 सालों में वैज्ञानिकों को ऐसे 40 अलग-अलग जीन मिले हैं जिनका रिश्ता मोटापे से है। आखिरकार दिमाग ही सिग्नल भेजता है कि आपको भूख लगी है या नहीं।
कुछ लोगों को काफी भूख लगती है और कुछ वो सब खाते हैं जो उन्हें पसंद है, लेकिन फिर भी उनका वजन कभी नहीं बढ़ता और हमारे बीच का ये फर्क हमारे जीन्स की वजह से है।
जितना ज्यादा मोटापे के प्राकृतिक और जेनेटिक कारणों के बारे में स्टडी हो रही है, उतना ही इसका इलाज ढूंढने में मदद मिल सकती है।
लंबे वक्त से हम लोग दिमाग के उन सर्किट्स के बारे में पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं जहां ये जीन्स मौजूद हैं, और साथ ही ऐसी दवाओं की खोज भी की जा रही है जो दिमाग के उस हिस्से का प्रभावी तरीके से इलाज कर सके।
मोटापे से जूझ रहे लोगों को अक्सर परिवार वालों, दोस्तों, सहकर्मियों, यहां तक कि हेल्थ प्रोफेशनल की ओर से कई बार शर्मिंदा किया जाता है। क्या आपको लगता है कि अगर लोगों को इस बात का एहसास हो जाए कि ये एक जेनेटिक समस्या है जिसकी वजह से आपको हमेशा ऐसा लगता रहता है कि आप भूखे हैं, तो क्या लोगों का मोटे लोगों के प्रति नजरिया बदल जाएगा?
Um, if people actually knew.
हाँ, निश्चित तौर पर इससे लोगों को इस बात का एहसास होगा कि ये मेरी गलती नहीं है।
My fault.
कार्यक्रम से जुड़े किसी भी टॉपिक पर आप मुझे ट्वीट कर सकते हैं। मेरा ट्विटर हैंडल है at B B C Vidit.